हेलो एंड welcome everyone. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Article 110 की ट्रिक के बारे में। यकीन मानिए मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं कि Article 110 आप अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं भूल पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। Article 10 के अंदर धन विधेयक की बात की जाती है, यानी कि Money bill जो होता है वही होता है Article 110। अब हम इस Money bill, ये जो वर्ड है, इससे हम पता कैसे लगाएंगे कि ये कौन से आर्टिकल के अंदर आता है। तो देखो यही है हमारी ट्रिक। तो इसे याद करने के लिए Money bill के मनी के जो स्टार्टिंग के दो वर्ड हैं इसे हम ले लेते हैं, एम एंड ओ। चलिए इसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो अब हम इसे याद कैसे रखेंगे कि ये कौन से आर्टिकल के अंदर आता है। तो यहाँ पर देखो एम को मिलाने वाली जो बीच की लाइन है, यानी कि ये वाली जो लाइन है, इसे अगर हम भूल जाएं, इसे अगर हम मिटा दें तो हमें क्या याद रहेगा कि ये जो Money bill है वो किसके अंदर आता है, Article 110 के अंदर। यहाँ पर आपके सामने है एम ओ से क्या आ जाएगा, Article 110। इसे आप कभी नहीं भूल पाओगे। इसके विपरीत अगर हमसे ये पूछ लिया जाए कि Article 110 के अंदर किस बिल के बारे में बात की गई है, Article 110, ठीक है, ये हमें दिया हुआ होगा एग्जाम के अंदर। तो इसकी ये जो दो वर्टिकल लाइंस हैं इनको अगर हम बीच में लाकर मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, एम ओ। और एम ओ से हमें क्या याद है, Money bill. तो इस तरह से हम आसानी से अपने एग्जाम के अंदर डिकोड कर सकते हैं कि Article 110 के अंदर Money bill की बात की गई है। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं Money bill यानी कि वित्त विधेयक के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहली चीज़ कि कोई विधेयक धन विधेयक है या फिर नहीं, इसका निर्णय करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ लोकसभा अध्यक्ष के पास होता है। इस मामले में लोकसभा अध्यक्ष का निर्णय ही अंतिम होता है। राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट या फिर कोई भी सदन, राज्यसभा या लोकसभा उसे अस्वीकार नहीं कर सकते। धन विधेयक सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। धन विधेयक पास होने के बाद, ठीक है, लोकसभा में धन विधेयक जब पास हो जाता है उसके बाद यह राज्यसभा में भेजा जाता है। राज्यसभा सिर्फ इसे देख सकती है, इसे अस्वीकार नहीं कर सकती। लेकिन इतना है कि राज्यसभा इसके साथ कुछ सिफारिशें भेज सकती है लोकसभा के पास। अगर लोकसभा चाहे, यानी कि लोकसभा अध्यक्ष चाहे तो इसे स्वीकार कर सकता है और नहीं भी, वो उसकी मर्जी होती है। राज्यसभा में धन विधेयक पहुंचने के चौदह दिन के अंदर इसे लोकसभा को वापस लौटाना होता है। ठीक है, लोकसभा में जब ये धन विधेयक आ जाता है, अगर राज्यसभा इसके साथ कुछ सिफारिशें भेजती है तो लोकसभा स्पीकर चाहे तो इसे स्वीकार कर सकता है और चाहे तो इसे अस्वीकार भी कर सकता है। लोकसभा स्पीकर पर इस बारे में राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट या फिर राज्यसभा का कोई भी दबाव नहीं होता। और इसका दूसरा पहलू कि अगर राज्यसभा में धन विधेयक पहुंचने के चौदह दिन के भीतर इसे लोकसभा को वापस नहीं लौटाया जाता तो यह दोनों सदनों के अंदर पारित मान लिया जाता है। और इसकी बात Article 109 के अंदर की गई है, यानी कि Article 109 यही कहता है कि अगर राज्यसभा के अंदर भेजा गया धन विधेयक चौदह दिन के अंदर लोकसभा को नहीं लौटाया जाता तो यह दोनों सदनों के अंदर पारित माना जाता है। इसे भी आप याद रख सकते हैं Article 110 के साथ में ही। उम्मीद करता हूं आपको Article 110 अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ऐसी ही एजुकेशनल वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then Vande Mataram, जय हिंद एंड बाय।